ट्राइंग एलकाहलिक बियर एंड नॉन एलकाहलिक बियर फॉर दा फर्स टाइम ग्लास में पहले गलत तरीके से नॉन एलकाहलिक बियर को पोर किया तो नतीजा आपके सामने है इसमें कोई स्मेल ही नहीं आ रही है और एक्सप्रेशन मेरे गलत आ गए है इसका टेस्ट बहुत जादे ही कड़वा है अब समझ आ गया लोग आलू बूजिया एंड ड्राइ फ्रूट्स क्यों खाते हैं ये है अलकाहॉलिक बियर चल आप साफ कर पहली वाली गलती को दुबारा दोहराने का नहीं जब मैंने इसको स्मेल किया लिटरली मेरे हालात कुछ ऐसे थे यार इसमें एक स्वीट फ्लेवर निकल के आ रहे जो नौन अलकाहॉलिक बियर से मुझे इसमें सही लगा पर इसकी स्मेल बहुत बेकार है भाई